Hey good morning everyone. आज हम आउटडोर शूट पर निकले हैं, जहां पर मैं आपको पैरेलली वीडियो शूट करके भी दिखाने वाला हूं कि कैसे कौन कौन से ऐसे टिप्स हैं, कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जो एक आउटडोर मॉडल शूट के अंदर हमको ध्यान रखनी होती हैं। मैं यूज़ कर रहा हूं अपना मार्क थ्री कैमरा, सिग्मा का one point four eighty five M M lens है। Then एक फ्लैश यूज़ करूंगा, then model का शूट करके दिखाऊंगा कि अवेलेबल लाइट पर क्या रिजल्ट्स आते हैं और आउटडोर के अंदर अगर आप फ्लैश यूज़ करते हैं विथ सॉफ्ट बॉक्स तो आपको कितने बेहतरीन रिजल्ट्स मिलते हैं। तो एंड तक बने रहिएगा क्योंकि एंड में मैं आपको इमेजेस दिखाऊंगा और उनकी डिटेलिंग बताऊंगा कि मैंने किन किन पॉइंट्स पे बारीकी से ध्यान रखा है और इमेजेस को आप अपनी कैसे बेस्ट बना सकते हैं। अगर आप मॉडल शूट करते हैं या प्री वेडिंग शूट करते हैं, doesn't matter, outdoor shoot outdoor होता है, वहां पर आपको कौन कौन से ऐसे की पॉइंट्स हैं जो ध्यान रखने हैं वो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। मैं हूं Dhruvin Jain from D S L R academy, जहां पर आप photography से रिलेटेड बहुत सारी बातें सीख सकते हैं, photography, cinematography, Photoshop and video editing. And then आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पे D S L R academy के नाम। तो गाइज पहले मैं आपको थोड़ा सा लोकेशन का एनालिसिस बताता हूं कि लोकेशन मैंने कैसे सेलेक्ट किया है। तो आप देखिएगा कि डेप्थ कैसे क्रिएट होती है आउटडोर शूट के अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल सोच रखा है कि मेरे को वन पॉइंट फोर अपर्चर या वन पॉइंट एट अपर्चर पर शूट करना है ताकि मेरे को बैकग्राउंड कंप्लीटली ब्लर मिले। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको लोकेशन दिखाता हूं कि मैं किस लोकेशन पर शूट करने वाला हूं। सो आप देखिए कि इस वीडियो में जो हमको हेल्प करने वाली हैं वो है कक्षा। आप इनको इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो एज ए कक्षा नाम से। Then background जो मैंने चूज किया है, आप देख सकते हैं कि एक पतली सी पगडंडी जा रही है जहां से मैंने सेंटर में यहाँ खड़ा रखा है। Then background के अंदर हल्का सा मेरे को कर्व मिले तो हाफ कर्व ये कांटों की एक झाड़ी का आ रहा है। Then tree भी हल्का सा झुका हुआ है जिससे मेरे को हल्का सा ऐसा राउंड शेप मिलेगा जो मैं आपको इमेजेस में दिखाने वाला हूँ। पहले मैं आपको कुछ अवेलेबल लाइट पर क्लिक्स करके दिखाऊंगा, then flash का यूज। अधिकतर फोटोग्राफर ऐसा सोचते हैं कि अवेलेबल लाइट क्लिक हो जाएगा, बहुत अच्छा होगा, अच्छा होता है, बट अगर आप एक फ्लैश ऐड करते हैं तो कितना बेहतरीन रिजल्ट्स मिल जाता है। ज़रूरी नहीं कि आप हैवी लाइट्स लें, क्योंकि मैं आगे आपको जो पावर वाली लाइट्स होती हैं सिक्स हंड्रेड, फोर हंड्रेड, उनके ऊपर भी वीडियोस बना के दिखाऊंगा। बट आज का जो सब्जेक्ट है आउटडोर अवेलेबल लाइट और फ्लैश लाइट, कि एक फ्लैश ऐड करके विद सॉफ्ट बॉक्स आप कितने क्रिएटिव इमेजेस कैप्चर कर सकते हो। और कई बार क्या होता है कि अगर आप ऐसी हैट यूज़ करते हैं कि अगर आपने हैट यूज़ करी है तो फेस के ऊपर लाइट उतना प्रॉपर नहीं आ पाता, पूरी बॉडी के ऊपर तो लाइटिंग अच्छा होता है अवेलेबल लाइट का एनवायरनमेंट, बट ब्लैक है तो पूरा का पूरा फेस आप अच्छे से देख पा रहे हैं कि फेस थोड़ा सा डार्क है। तो ये चीज़ आप कैसे कवर कर सकते हैं, ये सारी बातें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो पहली चीज़, बारीक पॉइंट कौन सा आपको ध्यान रखना है वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूं कि आप देख पा रहे होंगे कि पूरी बॉडी के ऊपर अगर आप देखेंगे थोड़ा सा तो हल्की सी लेग्स के ऊपर सनलाइट आ रही है जो मेरी उस साइड से आ रही है। अब आप देखेंगे कि ये पूरा फेस के ऊपर शेड आ रहा है हैट का, तो हाफ दिख रहा है फेस, हाफ नहीं दिख पा रहा है। बॉडी के ऊपर कहीं सनलाइट है कहीं नहीं है। तो कई मायनों में आपको ये ध्यान रखना होता है कि आपकी सनलाइट या तो आपको फेस पे प्रॉपर मिले या फिर आप थोड़ा सा मॉडल को आगे पीछे कर कर उसको प्रॉपर कर सकते हैं। जैसे कि एक स्टेप बैक अगर जाते हैं, अब आप देखो फेस कंप्लीटली सेम एक्सपोजर पे हो चुका है, पूरी बॉडी एकदम सेम एक्सपोजर पे हो चुकी है, क्योंकि जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो वो इमेजेस या तो ओवर होगी या अंडर होगी। मैं आपको एक इमेज अभी जो आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, जो मैंने हाफ सनलाइट में कैप्चर करी है, उसके अंदर कहीं पर सनलाइट दिख रही है कहीं पर नहीं दिख रही। तो उससे क्या होता है, कहीं पर इमेज ओवर हो जाता है, कहीं पर अंडर हो जाता है। तो या तो आप उसको कंप्लीटली सॉफ्ट लाइट में कैप्चर करें तो आपको एक पैरेलल इमेज मिलेगी, जो आप अभी देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर कि पैरेलल इमेज है, कहीं पर भी आपको शेड और ब्राइटनेस नहीं मिल रहा, आपको प्रॉपर इमेज मिल रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये ध्यान रखना है आउटडोर शूट में कि आपको कंप्लीटली अपनी मॉडल को या तो शेड में खड़ा करना है, और अगर आपको धूप में खड़ा करना है, कुछ पोजिंग ऐसे होते हैं जो सनलाइट के अंदर कैप्चर कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे ये इमेज देख रहे हैं कि मैंने सनलाइट में कैप्चर किया है, सिर्फ फेस पे लाइट है, बाकी बॉडी थोड़ी सी अंडर है। तो ऐसे क्रिएटिव इमेजेस मैंने आपको जो तीन दिखाए हैं कि जो एक कंप्लीटली सॉफ्ट लाइट में, एक थोड़ा सा सनलाइट में, और आप उसको फिर फ्लैश ऐड करके बहुत अच्छा क्रिएटिव कर सकते हैं, जो मैं आपको अभी आगे दिखाने वाला हूँ। सो, ये आपने कुछ इमेजेस देखी जो मैंने एक आपको सनलाइट जो फेस पे डायरेक्ट आ रही थी वो इमेज मैंने आपको दिखाई है। Then एक सॉफ्ट लाइट में मैंने कंप्लीटली जहां सनलाइट मेरे को इफेक्ट नहीं कर रही इमेज के ऊपर, मैंने वहां पर मॉडल को रखकर शूट किया है। दोनों में वेरिएशंस क्या दिख रहे हैं, जिसमें फेस पे सनलाइट है वो इमेज बहुत परफेक्ट आपको फेस वाइज दिख रहा है, बाकी rest of portion slide under है। बट यहाँ पर एक ध्यान रखने वाली बात है, जैसे ही मैंने सॉफ्ट लाइट में मूव किया तो हेड का कंप्लीट शेड जो आप अभी भी देख पा रहे हैं कि फेस आपको डार्क दिख रहा है। तो अवेलेबल लाइट में कई बार ये प्रॉब्लम आ जाती है कि अगर आपने हैट पहना है या फिर कोई भी आप प्रॉप्स यूज कर रहे हैं तो उसका शेड आपको हो सकता है मिल जाए, या फिर वो स्लाइड अगर हैट नहीं है तो परफेक्ट एक्सपोजर आएगा, बट मेरे को यहाँ पर हैट का शूट करना है तो फेस पे अंडर जो इमेज आ रही है उसको हम कवर कर सकते हैं सिर्फ फ्लैश लाइट से। और फ्लैश लाइट कैसे यूज करनी है वो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। ये जितनी इमेजेस आपने देखी सारी अवेलेबल लाइट पर है, मैंने एवी मोड पे कैप्चर किया है वन पॉइंट फोर अपर्चर पे। सेकेंडरी इमेजेस हम कैप्चर करेंगे, अगेन एवी मोड पर ही शूट करेंगे, बट एवी मोड पे फ्लैश का कैसे यूज कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में भी दिखाऊंगा। सो गाइस अब आप देखेंगे कि जैसे ही मैंने यहाँ पे एक फ्लैश ऐड करी है, थोड़ा सा पैरेलल लेवल पे रखा है ताकि जो रेस्ट ऑफ पोर्शन मेरा फेस जो डार्क आ रहा था वो मैं प्रॉपर एक्सपोज कर सकूं। बट यहां पर ध्यान इस बात का जरूर रखना होगा कि आपको अवेलेबल लाइट और फ्लैश लाइट दोनों का एक्सपोजर मैच करना पड़ेगा। उसके लिए आपको बट ऑब्वियस थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। यहाँ पर मैं आपको क्लिकिंग करके दिखा रहा हूँ, बट आने वाले कुछ वीडियोस में डेफिनेटली मैं एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे आप अवेलेबल लाइट को समझें और कैसे फ्लैश लाइट को उसके साथ आप मर्ज कर सकें ताकि रिजल्ट्स बेटर मिल सके। तो आइए कुछ देखते हैं इमेजेस कैप्चर करके कि कैसे फ्लैश प्लस अवेलेबल लाइट का दोनों का मैंने पैरेलल यूज किया है। स्क्रीन के ऊपर ये इमेजेस देख पा रहे हैं, मैंने जो अभी क्लिक्स करी हैं, आप अच्छे से नोटिस करें कि जो एक अवेलेबल लाइट का इमेज था Then फिर मैंने जीरो एक्सपोजर एवी मोड पे एक्सपोजर प्लस करके भी क्लिक किया, बट जैसे ही मैंने एम्बियंस जो अवेलेबल लाइट है और फ्लैश लाइट का ऐड जैसे ही किया, इमेज के अंदर आप वेरिएशंस देखें कितना ड्रामेटिक चेंज आ चुके हैं। तो ध्यान ये रखना है कि ऑलवेज, क्योंकि photography के अंदर सबसे जो असेंशियल पार्ट है वो है लाइट। अगर आपको लाइट से रिलेटेड कोई भी चैलेंज है तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको या फिर ऊपर आई पे आप देख सकते हैं कि मैं एक लिंक आपको शेयर कर रहा हूं कि लाइट से रिलेटेड आप एक वो वीडियो देखते हैं, क्योंकि लाइट ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है photography का। विदाउट लाइट photography पॉसिबल नहीं है। तो देखो, या तो ये हो सकता है कि जो आपको चीज़ मिल रही है उसको आप एडजस्ट करके आप यूज़ कर लें, अवेलेबल लाइट लगाई और आपने यूज़ कर लिया, या फिर आप कुछ क्रिएटिव कर सकें। क्रिएटिव यानी कि आपको आपकी फ्लैश ऐड करके और आपकी इमेज आपको अपने तरीके से बनानी है, जो आपके पास एनवायरनमेंट है उससे थोड़ा सा चेंज करके आपको इमेजेस बनानी है। तो आप स्क्रीन के ऊपर ये इमेजेस देख रहे हो कि कितना बेहतरीन लुक आपको मिला है, कि आप बहुत अच्छे से इमेजेस कैप्चर कर पा रहे हो। Then skin tone देखो, बैकग्राउंड की डेप्थ देखो, बैकग्राउंड थोड़ा सा डार्कर भी मैं क्रिएट कर सकता हूँ, ब्राइटर भी कर सकता हूँ, बट अपना सब्जेक्ट जो अपनी मॉडल है वो एकदम क्लियर और लाइटिंग के साथ आपको बहुत अच्छे इफेक्ट में मिल रही है। तो गाइस ये कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर करी थी कि आप अवेलेबल लाइट क्लिक कर सकते हैं, फ्लैश को ऐड करके क्लिक कर सकते हैं। होप सो गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो बने रहिएगा इस चैनल के साथ जिसका नाम है D S L R academy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।